दोस्तों, अब आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट घर बैठे ऑनलाइन ही अपने मोबाइल फोन से ओपन कर सकते हैं। इसके लिए आपको एक बार भी ब्रांच विजिट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सारा काम घर बैठे हो जाएगा और वीडियो केवाईसी की मदद से आप अपने अकाउंट को फुल्ली एक्टिवेट करा सकते हैं। जिसके बाद जो एटीएम कार्ड होता है, चेकबुक एंड पासबुक वगैरह होता है, ये सब दोस्तों आपके घर पर ही स्पीड पोस्ट के जरिए आ जाएगा, जिसमें ज़्यादा समय भी नहीं लगता, एक हफ्ते के अंदर ही ये सारी चीज़ें आपके घर पर आ जाते हैं। तो कैसे दोस्तों स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में जीरो बैलेंस अकाउंट ओपन करना है, वो भी घर बैठे ऑनलाइन, अगर आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक देखना। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर कर देना। दोस्तों, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में ऑनलाइन अकाउंट ओपन करने के लिए सबसे पहले आपको गूगल प्ले स्टोर से योनो SBI नेम का यह एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा। इसे डाउनलोड करने के बाद आपको इसे ओपन कर लेना है। ओपन करेंगे तो इस प्रकार से आपके सामने इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आपको ओपन सेविंग अकाउंट के ऊपर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कई ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो सबसे ऊपर दिया है ओपन सेविंग अकाउंट, आप देख सकते हैं, इसी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको दो ऑप्शन मिलेगा, एक है विदाउट ब्रांच विजिट और दूसरा है ब्रांच विजिट। अगर आप दोस्तों ब्रांच जाना चाहते हैं तो आप इस पर क्लिक करेंगे। अगर आप चाहते हैं सारा काम ऑनलाइन घर बैठे ही हो जाए वीडियो केवाईसी की मदद से, तो आप यहाँ पर विदाउट ब्रांच विजिट के ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको इंस्टा प्लस सेविंग अकाउंट आएगा, तो इसे आपको चेकबॉक्स पे क्लिक करना है और सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। जिसके बाद यहाँ पर दोस्तों हमें दो ऑप्शन मिलता है, एक है स्टार्ट अ न्यू एप्लीकेशन, दूसरा है रिज्यूम एप्लीकेशन। तो हमें यहाँ पर एक नया अकाउंट ओपन करना है तो स्टार्ट अ न्यू एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करना होगा। अब यहाँ पर दोस्तों आपसे एम्प्लॉयर डिटेल मांगा जाता है, तो यहाँ पर हमारा जो एम्प्लॉयर डिटेल है वो यहाँ पर लिस्टेड नहीं है, तो हम चेकबॉक्स के ऊपर क्लिक करके नेक्स्ट कर देंगे। ठीक है, अब यहाँ पर वीडियो केवाईसी प्रोडक्ट इंफॉर्मेशन दिया गया है, जिसमें पेपरलेस अकाउंट ओपन होगा, फुल केवाईसी जो है हो जाएगा आपका वीडियो कॉल के थ्रू, और रुपए का जो है डेबिट कार्ड मिलेगा, पूरा यहाँ पर दिया गया है, नो ब्रांच विजिट, ये सब इंफॉर्मेशन यहाँ पर देखने को मिल जाता है। तो आपको चेकबॉक्स के ऊपर क्लिक कर देना है और नेक्स्ट कर देना है। अब यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे तो आपको पूरा जो प्रोसेस है उसके बारे में बताया गया है, तो आपको इसे नेक्स्ट कर देना है। अब यहाँ पर आपको अपना जो मोबाइल नंबर है उसे टाइप करना है, यहाँ पर आपको अपना ईमेल आईडी टाइप करना है। उसके बाद दोस्तों आपको सबमिट के बटन पर क्लिक कर देना है। जिसके बाद दोस्तों आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दोनों पर एक एक ओटीपी जाएगा, तो मोबाइल नंबर वाला ओटीपी आपको यहाँ पर डाल देना है, ईमेल पर जो ओटीपी जाएगा वह यहाँ पर डालना है। उसके बाद सबमिट के बटन पर क्लिक कर देना है। जिसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको पासवर्ड क्रिएट करने के लिए बोला जाता है, तो यहाँ पर आपको अपना एप्लीकेशन का पासवर्ड क्रिएट कर लेना है। दोबारा से यहाँ पर आपको एप्लीकेशन का पासवर्ड री एंटर करना है। यहाँ पर आपको एक सिक्योरिटी क्वेश्चन कोई भी सिलेक्ट कर लेना है अपने हिसाब से, उसका आंसर आपको यहाँ पर देना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जिसके बाद इस तरह से आपके सामने एक पॉपअप मैसेज आएगा जिसमें बोला जाएगा please complete the application within 15 days, यानी कि 15 डेज के अंदर ही आपको एप्लीकेशन को कंप्लीट करना है। तो आप यहाँ पर ओके कर देंगे। ठीक है, ओके करने के बाद यहाँ पर आपको जो है चेक बॉक्स पे क्लिक कर देना है और नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको आधार कंसेंट देना है। तो आप नीचे आएंगे, इसे रीड आउट करना चाहिए तो रीड आउट कर सकते हैं, नहीं तो I agree के ऊपर क्लिक करके नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर एंटर करना है। तो यहाँ पर दोस्तों एंटर आधार नंबर के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर अपना आधार नंबर डालेंगे, गेट ओटीपी के ऊपर क्लिक कर देंगे। जिसके बाद दोस्तों आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा, वह ओटीपी आप यहाँ पर टाइप करेंगे और सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। जिसके बाद दोस्तों आपके आधार कार्ड से जो आपका डिटेल है वो यहाँ पर फेच होके आ जाता है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, नाम हो गया, डेट ऑफ बर्थ हो गया, जेंडर हो गया, ठीक है। तो आपको सिंपली यहाँ पर नेक्स्ट कर देना है। जिसके बाद दोस्तों आपके आधार कार्ड से आपका जो एड्रेस है वो भी यहाँ पर आ जाता है, जैसा कि आप देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको अपना क्या करना है, सब डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका सब डिस्ट्रिक्ट है इस प्रकार से, ठीक है। उसके बाद नीचे यहाँ पर दिया है आपको अपना विलेज एंड टाउन सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर जो भी आपका विलेज एंड टाउन है उसे सेलेक्ट करेंगे। अगर आप चाहते हैं आपका जो आधार कार्ड का एड्रेस है वो अलग है, जहाँ पर अभी आप रह रहे हैं वो अलग है, दोनों एड्रेस अलग है, तो ऐसे में आप ये जो चेकबॉक्स है इस पर क्लिक करके दूसरा एड्रेस भी डाल सकते हैं। लेकिन अगर आपका प्रेजेंट एड्रेस और आधार कार्ड का एड्रेस सेम है तो आप यहाँ पर कुछ भी चेंज नहीं करेंगे, सिंपल सा काम कर देंगे, नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। जिसके बाद यहाँ पर दोस्तों आपको अपना पैन कार्ड नंबर टाइप करना है। पैन कार्ड नंबर टाइप करने के बाद नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जिसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपके आधार कार्ड से आपका फोटो भी ले लिया जाता है, फोटो यहाँ पर शो होगा। तो अब आपको यहाँ पर नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद दोस्तों आपके सामने तीसरा स्टेप आ जाएगा, जिसमें आपको एडिशनल डिटेल पूछा जाता है। जैसे कि यहाँ पर आप देखेंगे तो आप कितना एजुकेशन किए हैं, कितना क्वालिफिकेशन किए हैं, वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। तो हम यहाँ पर एसएससी एचएससी सेलेक्ट कर लेते हैं, आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपसे मैरिटल स्टेटस पूछा जाता है कि आप मैरिड हैं, अनमैरिड हैं, तो आप यहाँ से अपना सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर एडिशनल डिटेल में आपसे पूछा जाता है सिटी ऑफ बर्थ, मतलब कि जहाँ पर दोस्तों आपका जन्म हुआ था उस सिटी का नाम यहाँ पर आपको टाइप करना है। अगर आपका कोई मेडन नेम है तो आप यहाँ पर टाइप कर सकते हैं। उसके नीचे दोस्तों यहाँ पर फादर नेम देना है, जिसमें सबसे पहले फादर नेम के आगे आपको यहाँ पर मिस्टर टाइटल सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर फर्स्ट नेम टाइप करना है, यहाँ पर मिडल नेम टाइप करना है, यहाँ पर लास्ट नेम टाइप करना है, ठीक है। और यहाँ पर आपको अपने माताजी का भी नाम देना है, तो माताजी के नाम के आगे जो आप टाइटल लगाते हैं, जो भी लगता है वो आप अपने हिसाब से यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर माताजी का फर्स्ट नेम टाइप कर देंगे, यहाँ पर मिडल नेम टाइप कर देंगे, यहाँ पर लास्ट नेम टाइप कर देंगे। ये मिडल नेम दोस्तों ऑप्शनल है, अगर आप नहीं डालते तो इसे आप छोड़ सकते हैं, ठीक है।
उसके बाद आप यहाँ पर चेक बॉक्स पे क्लिक करके नेक्स्ट कर देंगे। जिसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपसे आपका ऑक्यूपेशन पूछा जाता है कि आप क्या काम करते हैं, ठीक है। तो जो भी काम आप यहाँ पर करते हैं अपने हिसाब से यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि हम सर्विस सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर सर्विस में आप क्या काम करते हैं वो अपने हिसाब से आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। अब आपका एनुअल इनकम कितना है वो यहाँ पर टाइप करेंगे। उसके बाद आपको नेक्स्ट कर देना है। जिसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना जो रिलीजन है उसे सेलेक्ट करना है, हिंदू हैं या फिर जो भी हैं वो अपने हिसाब से आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको अपना कैटेगरी भी सेलेक्ट करना है, जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी जो भी है वो आप यहाँ पर अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद फोर्थ स्टेप आता है जिसमें आपको नॉमिनी का डिटेल देना है, ठीक है। तो जिसे भी आप नॉमिनी रखना चाहते हैं उसका नाम आप यहाँ पर टाइप करेंगे। नॉमिनी के साथ आपका क्या रिलेशनशिप है उसे आप यहाँ पर टाइप करेंगे। नॉमिनी का जो डेट ऑफ बर्थ है उसे आप यहाँ पर देंगे। उसके बाद यहाँ पर गार्जियन नेम पूछा जाता है। अगर आप किसी इन केस मतलब कि माइनर हैं तो ऐसे में आप यहाँ पर गार्जियन नेम देंगे, नहीं तो इसे आप छोड़ सकते हैं, ठीक है। अगर आप गार्जियन का नेम देंगे तो उनका जो एज है वो आपको यहाँ पर टाइप करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये सब आपको यहाँ पर डालना है। उसके बाद नीचे नेक्स्ट के बटन पर क्लिक कर देना है। जिसके बाद दोस्तों अब आपको नॉमिनी का जो एड्रेस है उसे आपको यहाँ पर टाइप करना पड़ेगा, ठीक है। एड्रेस का जो लाइन वन है वो आप यहाँ पर टाइप करेंगे। एड्रेस का जो लाइन टू है वो आप यहाँ पर टाइप करेंगे और जो पिन कोड है उसे आप यहाँ पर टाइप करेंगे। स्टेट यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। पिन कोड डालने के बाद ही आप स्टेट सेलेक्ट कर पाएंगे। उसके बाद आपको नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक करना है। जिसके बाद दोस्तों अब आपको यहाँ पर ब्रांच सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाता है, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप ब्रांच नेम डाल सकते हैं या फिर ब्रांच का जो कोड है उसे आप डाल सकते हैं। तो हम ब्रांच नेम के ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों आप जिस ब्रांच में अपना अकाउंट ओपन करना चाहते हैं आप नेट पर चेक कर सकते हैं, उस ब्रांच का नाम आप यहाँ पर डाल दीजिए। उसके बाद आपको नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर उस ब्रांच का आपको पूरा डिटेल देखने को मिल जाएगा, जिसे अगर आप एडिट करना चाहें तो आप यहाँ से एडिट भी कर सकते हैं, नहीं तो आपको नेक्स्ट कर देना है, ठीक है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद आपको जो टर्म एंड कंडीशन है उसे यहाँ पर रीड कर लेना है, पूरा का पूरा आप देख लीजिए, ये टर्म एंड कंडीशन है। इसे रीड करने के बाद आपको नीचे जो है चेक बॉक्स के ऊपर क्लिक करना पड़ेगा। अभी हम क्लिक करेंगे तो इस पर क्लिक नहीं होगा, ये पूरा आपको रीड आउट करना पड़ेगा। अब आप इस पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद आपको नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर एक और ओटीपी जाएगा आपके मोबाइल नंबर पर, तो वह ओटीपी आपको यहाँ पर डालना है। उसके बाद दोस्तों आपको नेक्स्ट कर देना है। जिसके बाद दोस्तों डेबिट कार्ड पर जो आप नाम रखना चाहते हैं उस नाम को आप यहाँ पर टाइप कर देंगे। उसके बाद आपको नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो टोकन नंबर है वो जनरेट हो जाता है। पहले दोस्तों ये टोकन नंबर लेके हमें जो है ब्रांच में जाना होता था, लेकिन अब ऐसा कुछ भी आपको करने की जरूरत नहीं है। आप दोस्तों ऑनलाइन वीडियो केवाईसी अब कर सकते हैं, ठीक है। तो ये टोकन नंबर जनरेट होने के बाद आपको यहाँ से नीचे आना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको ये जो बॉक्स दिया है इस पर क्लिक करेंगे और नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट करेंगे आप यहाँ पर देख सकते हैं वीडियो केवाईसी का जो ऑप्शन है वो हमारे सामने आ चुका है। तो यहाँ पर वीडियो केवाईसी करने के लिए आपको यहाँ पर नेक्स्ट कर देना है।
अब यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे तो काफ़ी सारे इंस्ट्रक्शन आपको बताया जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो इसमें आपको स्टार्ट वीडियो कॉल के ऊपर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको ओके कर देना है। अब ये थोड़ा सा लोडिंग लेगा और आपको रीडायरेक्ट कर देगा ब्राउज़र के अंदर, जैसा कि आप देख सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे वेलकम टू वीडियो केवाईसी और आपको यहाँ पर स्टार्ट जर्नी के ऊपर क्लिक करना होगा। अब यहाँ पर आपको अपना जो ओरिजिनल पैन कार्ड है वो पास में रखना है, ठीक है, और एक वाइट पेपर रखना है, पेन रखना है, उस पर आपको सिग्नेचर करके दिखाना होगा। और ये जो पैन कार्ड है ये बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। पैन कार्ड आपको सही से दिखाना होता है, फिजिकल जो ओरिजिनल पैन कार्ड है वही। तो I am ready के ऊपर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कैमरा, माइक्रोफोन, लोकेशन का आपका जो परमिशन है उसे अलाउ कर देना होगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो हम परमिशन दे दिए हैं। अब दोस्तों यहाँ पर क्या हो रहा है, ऑटोमेटिक सारा परमिशन जो है डिटेक्ट कर रहा है। तो आपको यहाँ पर परमिशन देने के बाद देख लीजिए सब कुछ यहाँ पर क्लियर हो चुका है, ठीक है, सक्सेसफुली परमिशन ग्रांटेड। अब यहाँ पर दोस्तों हमारा जो वीडियो के कॉल है, वीडियो केवाईसी है, वो कनेक्ट हो रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों हम फटाफट अपना जो वीडियो केवाईसी है उसे कंप्लीट कर लेते हैं, फिर आते हैं वापस। वीडियो केवाईसी होने के बाद दोस्तों आपका जो अकाउंट है वो सक्सेसफुली ओपन हो जाता है, पूरी तरह से एक्टिवेट हो जाता है। आपको एसएमएस भी आ जाता है, ईमेल भी आ जाता है। अब दोस्तों आप यहाँ पर अपना जो लॉगिन है उसे करके आसानी से जो अकाउंट है उसे यूज़ कर सकते हैं। तो इस प्रकार दोस्तों आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में ऑनलाइन अकाउंट ओपन कर सकते हैं। पूरा प्रोसेस मैंने आपको बता दिया है। और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you दोस्तों, bye bye and take care.